आज हम पूर्णांकों का अध्ययन करते हैं। इसके पहले हमने पढ़ा था प्राकृतिक संख्याएँ। वस्तुओं को गिनने के लिए जिन संख्याओं का प्रयोग करते हैं, उन्हें प्राकृतिक संख्या कहते हैं। और इनकी शुरुआत एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः से लेकर अनंत तक होती है। यदि इन प्राकृतिक संख्याओं में शून्य को शामिल कर लिया जाए तो ऐसी संख्याओं को हम पूर्ण संख्याएँ कहते हैं। लेकिन इसके बाद समस्या पैदा हुई कि जब छोटी पूर्ण संख्या में से बड़ी पूर्ण संख्या घटाई गई तो ये घटेगा कैसे या उत्तर क्या आएगा? हमें पूर्णांकों की आवश्यकता क्यों पड़ी? जैसे चित्र में ये डेविड है ना, दोनों यहाँ से चलना प्रारंभ करते हैं शून्य से। डेविड जो है वो पाँच कदम बाईं ओर जा रहा है और हरी पाँच कदम दाईं ओर जा रहा है। क्या हम दोनों को पाँच, यहाँ पर डेविड पाँच सीढ़ियाँ ऊपर की तरफ़ जा रहा है, हरी पाँच सीढ़ियाँ नीचे की तरफ़ जाए, क्या फिर हम दोनों को पाँच से लिख सकते हैं? या फिर जब कोई सामान बेचा जाता है तो किसी को पाँच रुपए का लाभ हो रहा है और दूसरे को पाँच रुपए की हानि हो रही है, फिर क्या हम दोनों को पाँच से लिख सकते हैं? एक व्यक्ति सात रुपए का सामान खरीद रहा है और दूसरा व्यक्ति सात रुपए का सामान बेच रहा है, क्या फिर दोनों को सात से लिख सकते हैं? या फिर एक व्यक्ति बैंक में सौ रुपए जमा कर रहा है और दूसरा व्यक्ति बैंक से सौ रुपए का लोन ले रहा है या उधार ले रहा है या ऋण ले रहा है, क्या फिर हम सौ से लिख सकते हैं दोनों को? तो यहाँ पर जो प्रक्रियाएँ हैं वो एक दूसरे के विपरीत हैं। एक बाईं ओर जा रहा है तो दूसरा दाईं ओर जा रहा है, एक ऊपर चढ़ रहा है तो दूसरा नीचे उतर रहा है, एक को लाभ हो रहा है तो एक को हानि हो रही है, एक सामान बेच रहा है दूसरा सामान खरीद रहा है, एक बैंक को पैसे जमा करता है, एक बैंक से पैसे उधार लेता है। कभी-कभी तापमान जीरो के ऊपर चला जाता है, कभी-कभी तापमान जीरो के नीचे चला जाता है। तो यहाँ पर ये विपरीत प्रक्रियाएँ हैं, इसीलिए हमें इन धनात्मक संख्याओं के या गिनती संख्याओं में जो हम एक, दो, तीन, चार, पांच लिखते हैं, इनके विपरीत संख्याओं की आवश्यकता पड़ी। तब हमें चिन्ह देने की जरूरत पड़ी कि यदि हम किसी वस्तु को सामान दे रहे हैं तो वहां प्लस एक से लिखेंगे और यदि हम उससे सामान ले रहे हैं तो माइनस एक, यानी प्लस एक और माइनस एक, ये जो प्लस संकल्पना है और माइनस संकल्पना है ये ठीक एक दूसरे के विपरीत है।
प्लस का मतलब हम सामान दे रहे हैं, माइनस का मतलब हम सामान ले रहे हैं। प्लस का मतलब लाभ हो रहा है, माइनस का मतलब हानि हो रही है। यानी एक दूसरे के ठीक विपरीत प्रक्रियाएं जब होती हैं तब उन्हें हम विपरीत चिन्हों से प्रदर्शित करते हैं। तो हमारे जो पूर्णांक होते हैं उनको तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला यहां पर हो जाएगा ऋण पूर्णांक, शून्य और धन पूर्णांक। यानी धन पूर्णांक में जो प्राकृतिक संख्या एक, दो, तीन, चार, पांच, ये हमारे धनात्मक पूर्णांक लाएंगी, या इसको बोल सकते हैं धन पूर्ण संख्याएं। शून्य पूर्ण संख्या, जब प्राकृतिक संख्याओं में या धन पूर्णांकों में शून्य को शामिल कर लिया तब हमारी संख्या पूर्ण संख्या हो गई। और ऋणात्मक पूर्णांक, यहां पर माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पांच, ये ऋण पूर्ण संख्या ऋणात्मक पूर्णांक कहलाए। एक का विपरीत माइनस एक, प्लस और माइनस एक दूसरे विपरीत प्रक्रियाएं हैं, इसलिए यहां पर प्लस चिन्ह का ठीक विपरीत चिन्ह माइनस। तो जो पूर्णांक होते हैं वो हमारे तीन प्रकार के हो गए, धन पूर्णांक, शून्य और ऋण पूर्णांक। संख्या रेखा पर पूर्णांकों का प्रदर्शन या पूर्णांकों का निरूपण। एक संख्या रेखा खींची, ये शून्य, जब इस दाईं ओर जाएंगे धनात्मक पूर्णांक, बाईं ओर जाएंगे तो ऋणात्मक पूर्णांक। तो यहां पर धनात्मक पूर्णांक ये शून्य हो गया, फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, ये धनात्मक पूर्णांक हो गए। इस तरफ माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, माइनस सात। इन प्रत्येक धन पूर्णांक के संगत एक ऋण पूर्णांक होता है, जैसे एक और ये इस प्लस एक के संग माइनस एक, तो प्रत्येक धन पूर्णांक के संगत एक ऋण पूर्णांक होता है। यदि इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो योगफल कितना होता है, शून्य होता है। जैसे इस माइनस दो के संगत धन पूर्णांक होगा दो, यदि इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो योगफल शून्य हो जाएगा। दो का अर्थ लाभ मान लो, माइनस दो का अर्थ हानि, तो यहाँ प्लस दो, यहाँ माइनस दो। जैसे तीन और माइनस तीन, यदि इन दोनों को जोड़ा जाए तो योगफल शून्य आएगा। तो प्रत्येक धन पूर्णांक के संगत एक ऋण पूर्णांक होता है। जैसे सौ धन पूर्णांक, इसके संगत ऋण पूर्णांक माइनस सौ, और दोनों का टोटल कर दिया जाए, योग कर दिया जाए, कितना आएगा? ज़ीरो। तो प्रत्येक धनात्मक पूर्णांक के संगत एक ऋणात्मक पूर्णांक होता है और जिसका योगफल कितना होता है? शून्य होता है। यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, ये धनात्मक पूर्णांक है, धन पूर्णांक है। माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार ऋणात्मक पूर्णांक हो गए और ये शून्य हो गए। तो जो शून्य होता है वो प्रत्येक धनात्मक पूर्णांक से हमेशा छोटा होता है। शून्य इन धनात्मक पूर्णांक से हमेशा क्या होता है? छोटा होता है। और ऋणात्मक पूर्णांक से हमेशा बड़ा होता है। जैसे माइनस एक और शून्य में कौन बड़ा होगा? तो माइनस एक और शून्य में शून्य हमारा बड़ा होगा। यह हम कह सकते हैं जब संख्या रेखा के इस तरफ़ हम जाते हैं, दाईं ओर से बाईं ओर जाते हैं, तो मान क्रमशः कम होते चले जाते हैं, और जब बाईं ओर से दाईं ओर जाते हैं तो मान क्रमशः बढ़ते चले जाते हैं। जैसे यहाँ पर शून्य से बड़ा एक, एक से बड़ा दो, दो से बड़ा तीन, तीन से बड़ा चार, है ना। और जब इस तरफ़ जाएँगे तो शून्य से छोटा माइनस एक, माइनस एक से छोटा माइनस दो, माइनस दो से छोटा माइनस तीन। जैसे माइनस दो और माइनस तीन की तुलना की जाए तो यहाँ पर माइनस दो बड़ा और माइनस तीन छोटा है, तो यहाँ पर इस तरह चिन्ह लगेगा। या तुलना की जाए तीन की और पांच की, तो तीन छोटा है पांच बड़ा है, ये चिन्ह। यहां पर माइनस पांच और शून्य की तुलना की जाए तो माइनस पांच छोटा है शून्य बड़ा है। यानी संख्या रेखा पर जब इस तरफ जाते हैं तो मान क्रमशः कम होते चले जाते हैं, दाईं ओर से बाईं ओर, और जब बाईं ओर से दाईं ओर जाते हैं तो मान क्रमशः बढ़ते चले जाते हैं। जैसे माइनस सात छोटा है उससे बड़ा माइनस छह, माइनस छह से बड़ा माइनस पांच, माइनस पांच से बड़ा माइनस चार। अब हम पूर्णांकों का जोड़ना एवं घटाना सीखेंगे। अक्सर जब धनात्मक संख्याएं होती हैं तो जोड़ने या घटाने में कोई दिक्कत नहीं आती है, लेकिन जब एक माइनस और एक प्लस हो जाता है तो अक्सर हमसे गलतियां हो जाती हैं। यदि हम इसको ठोस माध्यम से सीखें तो गलती होने की संभावना बहुत कम हो जाती है और सीखने में आसानी होती है। जैसे ये सफेद गोटियां हैं, ये कैरम की गोटियां हैं, तो ये सफेद गोटी है, इसको मान लेंगे धनात्मक संख्या है, प्लस की संख्या है, और ये जो काली गोटियां हैं वो ऋणात्मक संख्याओं को प्रदर्शित कर रही हैं। यानी कि सफेद गोटी धनपूर्ण संख्याओं को और ये काली गोटी या ब्लैक कलर की जो गोटी है वो ऋण संख्याओं को प्रदर्शित कर रही है। जैसे हमारे पास है धनात्मक संख्या प्लस की पांच, तो एक दो एक दो तीन चार पांच, ये पांच प्लस की गोटी ले ली हमने। फिर चार है, एक दो तीन चार, ये चार और है, और प्लस यानी मिलाना, यही दोनों को मिला देंगे तो टोटल कितनी हो जाएंगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी यहां पर जो हमारा टोटल आ जाएगा वो प्लस का नौ आ जाएगा। अब यहां माइनस तीन है, प्लस चार है, तो इसको समझने के पहले एक चीज जानना जरूरी है कि जैसे हमारे पास दो चीजें हैं और ये हमसे दो चीज ले ली जाए, यानी जो विपरीत संख्याएं थी प्लस दो का विपरीत माइनस दो, यदि इन दोनों को जोड़ दिया है तो टोटल जीरो हो जाएगा, प्लस की दो माइनस की दो, या प्लस की एक और माइनस की एक, यानी इन दोनों का ये जो पेयर बनेगा, जोड़ा बनेगा, वो जीरो को निरूपित करा, शून्य को, क्योंकि एक देने का बोध करा रहा, एक लेने का, ये धन संख्या और ये ऋण संख्या है, ये प्लस का एक, ये माइनस का एक, दोनों जब जुड़ेंगे टोटल कितना हो जाएगा, जीरो। अब जैसे यहां पर माइनस तीन है तो एक दो और ये तीन, ये तीन काली गोटी ले ली, प्लस का चार, तो एक दो तीन चार, ये चार सफेद गोटियां ले ली। अब इन दोनों को टोटल किया जाएगा, तो टोटल करेंगे तो पेयर बनाते, ये प्लस का एक और माइनस का एक, टोटल कितना हो गया, जीरो। ये प्लस का एक माइनस का एक, ये दूसरा पेयर भी जीरो हो गया। ये प्लस का एक और ये माइनस का एक, ये भी जीरो हो गया। तो यहां पर क्या बचा, ये सफेद गोटी बची, और सफेद गोटी किसको प्रदर्शित कर रही है, प्लस को। कितनी बची, एक बची। यहां पर जो उत्तर आ जाएगा वो प्लस का एक आ जाएगा। अब जैसे यहां पर प्लस का फाइव है तो हम पांच सफेद गोटी ले लेंगे यहां पर, एक दो तीन चार पांच, ये पांच सफेद गोटियां हो गई। माइनस का सात, माइनस चिन्ह सात यानी काली गोटी, और इनकी संख्या कितनी होगी, सात। एक दो तीन चार पांच छह और ये सात, ये टोटल सात गोटियां हो गई, ये हमने यहां पर रख दिया।
अब दोनों को जोड़ना है, मिलाना है, तो ये एक सफेद और एक काला जीरो, फिर एक सफेद काला, ये पेयर जीरो हो गया, ये फिर जीरो हो गया, ये फिर जीरो हो गया, और यहां पर ये फिर जीरो हो गया। अब बचा क्या हमारे पास? ये दो काली गोटियां बची। अब जो काली गोटियां हैं वो ऋणात्मक संख्याओं को प्रदर्शित कर रही हैं, और कितनी बची? दो बची, यानी प्लस पांच और माइनस सात का जो योगफल आएगा वो हमारा माइनस दो आएगा। अब यहां माइनस चार है, यानी हमारे पास जो काली गोटी होंगी उनकी संख्या जो होगी वो चार होगी, एक दो तीन चार, प्लस का तीन यानी तीन सफेद गोटियां, एक दो तीन। अब फिर प्लस का दोनों को मिलाना है, तो यहां पर एक सफेद एक काली जीरो हो गया, फिर ये जीरो हो गया, फिर ये जीरो हो गया, बचा कितना? एक काली गोटी, काली गोटी यानी ऋणात्मक संख्या, और एक बची तो माइनस एक। इस प्रकार यदि हम प्लस और माइनस में इन काली गोटियों को ध्यान करेंगे तब हमें दिक्कत नहीं होगी। जैसे यहाँ प्लस सात है तो यहाँ पर प्लस का पांच ले लें और प्लस की दो गोटी, और यह माइनस पांच। अब क्या होगा, ये प्लस का पांच और ये माइनस का पांच दोनों जीरो हो जाएगा, बचेगा प्लस का दो। तो इस प्रकार हमें जोड़ने में आसानी रहेगी। अब जैसे प्लस पांच माइनस प्लस तीन घटा रहे जा रहा है, तो घटाने का अर्थ निकालना, प्लस का अर्थ जोड़ना। तो यहां पर सफेद गोटी प्लस को निरूपित करती है, तो यहां प्लस पांच हो गई, एक दो तीन चार पांच। अब ये पांच गोटियों में हमने प्लस की तीन निकालनी है, यानी घटानी है, तो एक दो, ये तीन गोटी निकाल ली हमने, तो कितनी बचेंगी यहां पर? एक और दो गोटी, और दोनों कैसी हैं? धनात्मक हैं, क्योंकि ये प्लस की हैं, क्योंकि ये व्हाइट कलर की हैं, सफेद रंग की हैं, तो यहां पर आ जाएगा प्लस का दो। अब यहां पर है माइनस चार, ऋणात्मक संख्या निकाली गोटी, तो एक दो तीन और ये चार। अब इन चार काली गोटी में चार तीन माइनस तीन, यानी तीन काली गोटी निकालनी है, तो यहां पर एक दो और ये तीन काली गोटी निकाल ली, माइनस कट निकालना और कौन सी निकालनी? काले रंग की गोटी निकालनी है, तो ये तीन काले रंग की गोटी निकाल ली, तो हमारे पास क्या बचा? एक गोटी, और ये कौन से रंग की है? काले रंग की है, और काला रंग किसको प्रदर्शित करता है? ऋणात्मक संख्याओं को, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का एक। अब हमारा है प्लस का तीन माइनस माइनस का चार, प्लस का तीन यानी तीन सफेद गोटियां, एक दो तीन।
अब निकालना है माइनस का चार। अब इसमें से माइनस यानी काली गोटी। अब हमें काली गोटी निकालना, हमारे पास है सफेद गोटी और निकालना हमें काली गोटी। तो फिर हमने जो शून्य की संकल्पना की थी, है ना, कि एक सफेद और एक काली गोटी मिलके क्या बनता है, शून्य। तो इस तरह के एक शून्य हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दो तीन और ये हो गया हमारा चार। हमने चार सफेद गोटी ले ली और चार गो, काली गोटी ले ली, तो ये टोटल कितना हो जाएगा, जीरो। तो यहां पर हमने ये जीरो रख दिया, चार सफेद और चार काली गोटी, चार सफेद और ये चार काली गोटी। तो ये हमारा टोटल किसको प्रदर्शित कर, जीरो। ये हमारा जीरो है, है ना, ये हमारा प्लस का तीन है और ये सबको टोटल कितना है, जीरो है। तो प्लस का तीन ही है। किसी भी संख्या में योगात्मक तत्समक अवयव जोड़ने पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब क्या करने से माइनस चार यानी चार काली गोटी निकालनी है, तो इसमें से एक दो तीन चार काली गोटी निकाल लेंगे, है ना। तो हमारे पास कितना बचेगा, तो देखते हैं, एक दो तीन चार पांच छह और ये सात। तो हमारा जो आ जाएगा वो सफेद गोटियां हैं, और सफेद गोटी किसको प्रदर्शित करती हैं, प्लस को। तो ये हमारा आ जाएगा प्लस का सात। या आगे हम जब पढ़ेंगे थोड़ा तो माइनस और माइनस मिलकर क्या होता है, प्लस हो जाता है। जैसे हम इसको हल करना हो तो तीन और माइनस में माइनस दोनों चिन्ह एक साथ आए तो माइनस माइनस प्लस चार, तीन प्लस चार बराबर सात। और यदि ठोस रूप में समझें तो इस तरह समझ सकते हैं। अब अब आ रहा हमारा माइनस दो माइनस पांच। अब माइनस दो काट, ये दो काली गोटी, एक और ये दो। अब इसमें से पांच काली गोटी निकालनी है, घटानी। हमारे पास है दो और निकालनी है पांच। तो पांच निकालने के लिए हम ये तीन सफेद गोटी ले लेते हैं और ये तीन काली गोटी, एक दो तीन सफेद गोटी और तीन काली गोटी, इन दोनों का जोड़ा टोटल कितना हो जाएगा, शून्य, क्योंकि प्लस तीन और माइनस तीन जीरो, तो ये हमारा फिर जीरो हो गया, है ना, क्योंकि तीन सफेद और तीन काली कितना हो जाता है, जीरो। अब ये माइनस दो है और ये जीरो यानी माइनस दो। अब इसमें कितना निकालना है, माइनस का पांच, तो पांच काली गोटी निकाल लेते, एक दो तीन चार और ये पांच, ये पांच काली गोटी हमने क्या कर ली, निकाल ली। तो बचा कितने हमारे पास, एक दो और ये तीन, ये तीन सफेद गोटियां बची, यानी हमारा उत्तर आएगा प्लस का तीन। यहां पे फिर हम समझ सकते हैं कि माइनस दो माइनस माइनस प्लस हो गया पांच, और पांच में से दो जाएगा तो आएगा हमारा तीन।